नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पर। आज मैं बना रही हूँ चावल के मोटे वाले पापड़, जो बहुत इजीली बनकर तैयार होते हैं और बहुत टेस्टी लगते हैं, बहुत क्रिस्पी खुसखुसे बहुत अच्छे बनते हैं ये। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। चावल के पापड़ बनाने के लिए सबसे पहले हमको आटा तैयार करना होता है। इसके लिए मैंने चावल को 12 घंटे भिगो के रखा था और उसको सुखाने के बाद उसका आटा पिसवा लिया था चक्की में। तो ये मैंने आटा लिया है 100 ग्राम और ग्लास से हम लेंगे तो पौना ग्लास मतलब थ्री फोर्थ ग्लास चावल का आटा लिया है। इसमें डालने के लिए ये डेढ़ चम्मच तिल है, एक चम्मच जीरा, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और एक चम्मच नमक। इसके लिए मठा लिया है मैंने, तो ये डेढ़ ग्लास मठा है जो कि 300 सौ एम एल मठा है। अगर हम ग्लास से लेते हैं तो जितना हम चावल का आटा लेते हैं उससे दुगना हमको मठा लेना होता है। जैसे एक ग्लास हमने आटा लिया है तो दो ग्लास हमको मठा लेना है। अब ये मैंने गैस पे गरम करने के लिए पतीला रख दिया है। इसमें जो हमने मठा लिया है वो डाल देंगे। दोनों ग्लास का मठा मैं इसमें डाल देती हूँ। अब मठे में जो मसाला है हमारा, जीरा, तिल, नमक और लाल मिर्च पाउडर। मिर्च आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं। अगर आपको नहीं चाहिए तो आप मिर्च मत डालिए और अगर ज़्यादा चाहिए तो आप ज़्यादा डाल सकते हैं। इसको हम मिक्स कर लेंगे। ये देखिए मैंने दाल घोटनी ली है और इसके जो पीछे वाला साइड है उससे इसको हम बनाएंगे। ये बहुत अच्छा होता है। या फिर आप कोई वुडन स्पैचुला है आपका तो वो ले लीजिए, लेकिन उसके भी पीछे वाले पोर्शन से आप बनाएंगे तो ज़्यादा अच्छा बनेगा। मठे में उबाल आ गई है तो इसमें चावल का आटा डाल देती हूँ मैं और इसको हम अच्छे से मिला लेंगे। अच्छे से हम मिला लेंगे। देखिए इस वक्त आप गैस का फ्लेम बिल्कुल लो कर दीजिए और इसको मिलाते वक्त अगर आपको देर लग रही है या आपको दिक्कत हो रही है तो आप गैस का फ्लेम बंद कर सकते हैं। जब ये अच्छी तरह मिल जाए तब आप गैस ऑन कर लीजिएगा और इसको फिर 10 मिनट के लिए बिल्कुल धीमी आंच पे हमको मिक्स करते हुए पकाना है। इस चावल के आटे को अच्छी तरह से पकाना बहुत ज़रूरी होता है और ये ट्रांसपेरेंट हो जाता है, इसमें अलग सी चमक आ जाती है जब ये पक जाता है तो, तो वो समझ में आ जाता है। जितने अच्छे से आटा पकता है पापड़ उतने अच्छे खुसखुसे बनते हैं, तो इसे अच्छे से पकाना ज़रूरी है। देखिए अब ये चावल का अच्छे से पक गया है तो मैं गैस का फ्लेम बंद कर देती हूँ और जब ये ठंडा हो जाएगा तो इसे मैं थाली में निकाल लूँगी।
आटा अच्छी तरह से ठंडा हो गया है तो इसे मैंने थाली में निकाल लिया है। ये काफ़ी अच्छे से पक चुका है, लेकिन थोड़ा सा हाथ में तेल लगा के मैं इसको गूँथ लेती हूँ। अच्छे से गूँथ के, ताकि इसमें कोई भी गुठली कुछ रह ना जाए, इसलिए इसको अच्छे से सॉफ्ट डो तैयार कर लेंगे हम। तो ये मैंने अच्छे से गूँथ के इसका सॉफ्ट डो तैयार कर लिया है। अब हाथ में थोड़ा सा घी लगा करके इसकी छोटी-छोटी लोइयाँ, जिस साइज़ के हम पापड़ बनाना चाहते हैं उस साइज़ की लोइयाँ बनाकर तैयार कर लेंगे। इसको हम दो तरीके से बना सकते हैं, एक पूड़ी मशीन में भी बनाते हैं और बेलन पट्टे पे बेल कर भी बनाते हैं। बेलन पट्टे पे जैसे हम रोटी बेलते हैं परथन लगा के, उसी तरह से चावल का आटा लगा करके हम इसको बेल सकते हैं और फिर इसको सुखा लेंगे। तो देखिए लोइयाँ तैयार हो गई है और मैं आपको पूड़ी की मशीन से बनाकर बता रही हूँ अभी। आप पॉलीथीन लीजिए, पॉलीथीन में थोड़ा सा ऑयल लगाएंगे। ये देखिए, आप किसी भी, कोई भी पॉलीथीन ले सकते हैं, दूध का, नमक का, किसी ऑयल का, कोई भी पॉलीथीन लेके थोड़ा सा ऑयल लगा देंगे, उसमें लोई रखेंगे और फिर इस तरीके से इसको प्रेस कर देंगे। अभी पापड़ बनकर तैयार हो गया है। तो मैंने टेबल पे एक पॉलीथीन बिछा लिया है और इस पर हम पापड़ को सुखा देंगे। गर्मियों के दिन में बाहर ज़्यादा धूप में भी सुखाना ज़रूरी नहीं होता है, घर के अंदर भी पापड़ सूख जाते हैं। ये देखिए, इसी तरीके से हम दूसरे पापड़ भी बना लेंगे। अब मैं आपको बेलन पट्टे पर बनाकर बताऊंगी कि आप किस तरीके से बेलन पट्टे पे पापड़ बना सकते हैं। आप पॉलीथीन जैसे आपने लिया था ऐसे ही ले लीजिए, इसके ऊपर वापस कवर कर दीजिए पॉलीथीन और फिर बेलन लेकर आप ऊपर से बेल लीजिए। इस तरीके से बनाने से जो चावल का आटा है वो लगता नहीं है पापड़ पे, तो जब हम पापड़ तलते हैं तो हमारा तेल ख़राब नहीं होता है। हम चावल का आटा लगाकर भी जिस तरीके से रोटी बेलते हैं उस तरीके से पापड़ बेल सकते हैं, लेकिन थोड़ा बहुत आटा पापड़ में लगा होता है तो जब हम तलते हैं पापड़ को तो हमारा तेल ख़राब हो जाता है। तो आप इस पॉलीथीन में बेलिए तो ज़्यादा अच्छे से बनते हैं पापड़। देखिए ये भी इजी है और अगर आपके पास पूड़ी की मशीन नहीं है तो आप इस तरीके से बना सकते हैं। तो आपने देखा कितने अच्छे से आसानी से ये पापड़ बन गए। अभी पापड़ को हमने सुखा दिया है। तीन चार घंटे के बाद में आप देखेंगे कि पापड़ किनारे से श्रिंक हो रहे हैं, थोड़े से ऊपर उठ रहे हैं। आप देखिए थोड़े-थोड़े पापड़ उठ रहे हैं। तो फिर इसको हम तीन चार घंटे के बाद में पलटते जाते हैं। इसी तरीके से हम सारे पापड़ पलट देंगे और इसी तरीके से हम पलटते हुए धूप में, हवा में अपने पापड़ों को सुखा लेंगे। अब पापड़ हमारे सूख गए हैं अच्छी तरह से। तो मैं आपको ये पापड़ तल कर दिखाती हूँ कि छोटा सा पापड़ कितना बड़ा हो जाएगा तलने के बाद। तेल गरम हो गया है तो इसमें पापड़ डाल देती हूँ मैं। और ये देखिए कितने अच्छे से पापड़ फूल रहा है और कितना बड़ा हो गया है फैल करके, दो गुने से भी ज़्यादा बड़ा हो गया है पापड़। और ये बहुत टेस्टी पापड़ बने हैं। तो इसके लिए सबसे पहले हमको ये ध्यान रखना है कि जो हम आटा बनाते हैं इसका, वो बहुत अच्छे से पकना चाहिए, उसको बहुत अच्छे से गूँथना चाहिए, कोई गुठली नहीं होना चाहिए उसमें। जितने अच्छे से हम आटे को गूँथेंगे पापड़ के और जितने, जितना अच्छा आटा पकेगा उतने अच्छे पापड़ बनेंगे, उतने फैलेंगे। और जब हम पापड़ तलते हैं तो तेल गर्म होना चाहिए, थोड़ा सा भी ठंडा तेल होगा तो पापड़ नहीं फैलेंगे। तो अब देखिए सारे पापड़ मैंने आपको तल कर दिखा दिए, कितने अच्छे पापड़ दिख रहे हैं ये, और खाने में तो ये बहुत ही अच्छे लग रहे हैं, बहुत टेस्टी लग रहे हैं। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई तो आप प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलिए। एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए। पूरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।